नमस्कार बच्चों, कक्षा 10 एक्सरसाइज 9.1 का चौथा प्रश्न हम करने जा रहे हैं। प्रश्न है, भूमि के एक बिंदु से जो मीनार के पाद बिंदु से 30 मीटर की दूरी पर है, मीनार के शिखर का उन्नयन कोण 30 डिग्री है, मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो बच्चों आइए हम एक आकृति के द्वारा इस प्रश्न को समझने का प्रयास करते हैं। देखिए बच्चों, मान लीजिए कि यह है इस प्रकार से भूमि और यह एक मीनार है। मीनार मतलब कोई भी टावर या कुछ भी, ठीक है बच्चों, बहुत बड़ा टावर है। और भूमि के एक बिंदु से, भूमि पर एक बिंदु, तो ये बिंदु मान लेते हैं जो मीनार के पाद बिंदु से 30 मीटर की दूरी पर है। यह मीनार है, पाद बिंदु मतलब इसका बॉटम सबसे नीचे। यह भूमि का बिंदु मीनार के पाद बिंदु से 30 मीटर दूरी पर है। इसका मतलब यह दूरी हमें दी हुई है 30 मीटर। भूमि के एक बिंदु से मीनार के शिखर का उन्नयन कोण, आशा करता हूं आपको याद होगा उन्नयन कोण क्या है। जब हम भूमि से ऊपर की ओर देखते हैं इस प्रकार से, तो यह, यह हमारी लाइन ऑफ साइट है जिस पर हम देख रहे हैं, तो यह भूमि के साथ 30 डिग्री का कोण बनाता है। इस कोण को हम उन्नयन कोण कहते हैं, ठीक है बच्चों। मीनार के शिखर का उन्नयन कोण 30 डिग्री है, यानी भूमि के इस बिंदु से शिखर का उन्नयन कोण ये, यह 30 डिग्री है। मीनार की ऊंचाई ज्ञात करनी है, यह मीनार है, इसकी ऊंचाई हमने ज्ञात करनी है। तो मान लेते हैं ये बिंदु है ए, ये बिंदु है बी, ये बिंदु है सी। तो ए बी हो गई मीनार, बी सी हो गई मीनार की इस भूमि पर बिंदु से दूरी, ठीक है, और हमें ए बी निकालना है। तो बच्चों देखिए बहुत आसान प्रश्न है। देखिए कैसे, जो हमें दिया हुआ है उसे ऊपर रख लो, बीसी यानी कि बेस बटा ये है परपेंडिकुलर, ठीक है बच्चों, बेस बटा परपेंडिकुलर, और बेस बटा परपेंडिकुलर होता है कॉट, कोटेंजेंट, और कोण कितना है 30 डिग्री। इसका मतलब ये आ गया कॉट 30 डिग्री बराबर बेस बटा परपेंडिकुलर। और बेस कितना है, बेस का नाम है बीसी बटा परपेंडिकुलर का नाम है बच्चों ए बी। तो आइए हम इसे हल करते हैं। बच्चों ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल आप, आप यदि आप अपनी किताब में देखेंगे आठवें चैप्टर में, तो कॉट 30 की वैल्यू होती है रूट तीन, ठीक है बच्चों, बराबर बीसी, बीसी हमें दिया हुआ है 30 मीटर बटा ए बी दिया हुआ है, ए बी हमें निकालना है, सॉरी तो हम यदि इसके नीचे कुछ नहीं है तो है एक, इन्हें हम कर देंगे बच्चों क्रॉस मल्टीप्लाई। तो हमें प्राप्त होगा ए बी गुना रूट तीन बराबर तीस गुना एक, तीस एकम तीस मीटर। यहां से ए बी आ जाएगा तीस मीटर, रूट तीन इसके साथ गुना हो रहा है, यहां आके हो जाएगा यह भाग। तो यह ए बी आ गया, हमें ए बी ही निकालना है यानी मीनार की ऊंचाई। परंतु बच्चों देखिए इसके, इसकी हर में रूट तीन है और हमने पिछले प्रश्न में भी, दूसरे प्रश्न में भी देखा था कि हम कभी भी उत्तर में हर में रूट नहीं रखते हैं। उसको हल करने के लिए क्या करते हैं, इसका परिमेयकरण करते हैं। और परिमेयकरण कैसे होता है बच्चों, यहां रूट के नीचे जो भी लिखा है उसी को ऊपर भी गुना कर दो और उसी को नीचे भी गुना कर दो। तो यहां रूट के नीचे तीन लिखा था तो रूट तीन ऊपर भी गुना होगा और नीचे भी गुना होगा। और इसका फायदा क्या होता है देखिए, तीस गुना रूट तीन, ये हो जाएगा तीस रूट तीन मीटर और नीचे हर में हो जाएगा रूट तीन गुना रूट तीन। बच्चों रूट तीन गुना रूट तीन होता है तीन, रूट पांच गुना रूट पांच होगा पांच, रूट दो गुना रूट दो होगा दो, रूट ग्यारह गुना रूट ग्यारह होगा ग्यारह। इसी प्रकार से रूट तीन गुना रूट तीन हो जाएगा तीन। अब बच्चों यदि आपस में कुछ कटता है तो काटना, अब तीन से तीन नहीं काटना बच्चों, क्योंकि यह तीन संख्या है और यह रूट तीन है, तो तीन से तीन यहां नहीं कटेगा, लेकिन हां तीन से यह तीस कट सकता है, तीन दहे तीस। ठीक है बच्चों, तो इसका मतलब आपके पास आ गया ए बी बराबर दस रूट तीन मीटर। अब आप कहोगे कि यहां तो नीचे हर में रूट तीन आया था, तब तो हमने परिमेयकरण कर दिया, अब अंश में भी तो रूट तीन है। कोई बात नहीं बच्चों, हमने सिर्फ हर से रूट हटाना है, अंश में रूट आ गया, कोई बात नहीं। तो इसका मतलब है ए बी बराबर दस रूट तीन, और ए बी क्या थी, मीनार की ऊंचाई। इसका अर्थ यह है कि मीनार की ऊंचाई आ गई है दस रूट तीन मीटर। यही हमारा उत्तर है, दस रूट तीन मीटर। ठीक है बच्चों, तो बच्चों ये था हमारा प्रश्न, बहुत सरल है। आशा करता हूं इस वीडियो के माध्यम से आपको यह प्रश्न अच्छे से समझ आया होगा। यदि आप इस प्रश्नावली के अन्य प्रश्नों को भी समझना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके आप अन्य प्रश्नों के वीडियोस देख सकते हैं और उन्हें अपनी नोटबुक्स में लिख सकते हैं। धन्यवाद बच्चों।